नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर पर दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां आए जानते हैं सिर्फ दो रुपे में किस तरीके से आप निकाल सकते हैं दातों के कीडे दूद की तरह आपके दांत चमकने लग जाएंगे यह आज का टॉपिक आप सभी के लिए जिस तरह लोगों का खान पान बदल रहा है आए दिन हर किसी के साथ दांत की समस्या देखी जाती है पहले यह शिकायत सिर्फ बच्चों के साथ होता था किन्तों अब व्यस्क भी दांत खराब होने एवं सरने जैसी समस्य करना से जुज रहे हैं दात का दर्द हमारी जिवन शेली को बुरी तरह से प्रभावित करता है यूग कहें कि दर्द के मारे लोग चैन से सोभी नहीं पाते हैं पहले जानते हैं दात के दर्द की असली वज़ह क्या जैसा कि सभी जानते हैं कि खाना खाने के बाद अच्छी तरह मूद होना चाहिए ताकि खाने का कुछ अंश दात में फसा हुआ न रह जाए लेकिन कुछ लोग ऐसा करना जरूरी नहीं समझते हैं वहीं फसी हुई चीज टाइम बीतने पर सड़ जाती है और दांतों को भी बताएंगे एक ऐसे घरेलू नुस्खों के बारे में जिसे अपनाने के बाद आप डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको और दांत का दर्द छूमंतर की तरह गायब हो जाएगा जिहां आए जानते हैं इन्हीं नुस्खों को जिहां आज हम जिस फक जूंदे पानी के डाल कर हम एक ऐसा पेश्ट तयार करेंगे जो किटाडूस का सत्या स्ट्यानाश कर देगा और इसे अच्छी तरह मसल कर इसका पेष्ट बना लें इसे बनाना जितना आसान है इसका इस्तेमाल करना उतना ही मुश्किल है अब आईए जानते हैं इसको इस्तेमाल कैसे करना है आपको और यह बहुत ही ध्यान रखने वाली बात है जब यह पेश्ट बनकर तयार हो जाता है तब इसे तीली की मदद से उन दांतों पर लगाएं जिसमें कीड़े लग गए हो यानि की कीड़ों ने जिसे जखड रखा हो यादि आप उस दांत के उपर यह पेश्ट लगाते हैं तो कीड़े मर जाएंगे और कभी भी दात दर्द की शिकायत देखने को नहीं मिलेगी बता दें कि यह नुस्खा सबसे सस्ता और सुईधा जनक है जिसे आप में से हर क को यह अपना सकता है आप अपने दांतों पे अशर देख सकते हैं ये बिहद हैं सरकारकुपाय हैं बस आपको करना होता है जब ही आपको लगे कि आपके दात हो रहे हैँ आप पहले है उस पर यह पेश्ट लगा दीजीए आपको रहात मिलेगी ये अथी आजकी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं को और बेहदे महतोपूने जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों